Hello students, welcome to my channel Medical with Nursing Officer and today's topic is mood disorder in psychiatry. So mood disorders को डील करेंगे और पढ़ेंगे mania. सो MOOD DISORDERS क्या होते हैं इसको हम पढ़ लेते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और लाइक करें वीडियो को देखने के बाद। सो MOOD DISORDER क्या होते हैं? तो mood disorder are characterized by a disturbance of mood accompanied by a full or partial manic or depressive episode. मतलब जो हमारा मूड होता है ना, अगर उसमें डिस्टर्बेंस आ जाए, लाइक हम बहुत ज़्यादा खुश हैं और हम या तो खुश होते हैं या दुखी होते हैं ना, तो अगर हम बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं तो ये भी एक दिक्कत है, अगर हम बहुत ज़्यादा दुखी रहते हैं तो ये भी एक दिक्कत है। That is depression and mania. So mood disorder मतलब कि जो भी हमारा मूड होता है उसके अंदर डिस्टर्बेंस आ जाना, या तो फुली या partially. So this is mood disorder. Mood disorder का जो है कि क्लासिफिकेशन की बात करें तो ये एफ थर्टी से एफ थर्टी नाइन तक इसको क्लासीफाई किया गया है, जिसमें पहला आपका है एफ थर्टी Manic episode, दूसरा है बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर, तीसरा होता है depressive episode, then recurrent depressive episode, then persistent mood disorder, then other mood disorder and then unspecified mood disorders. So these all are the classification of the mood disorder. ठीक है, सो MOOD DISORDER के अंदर आपका एफ थर्टी से एफ थर्टी नाइन तक इसको क्लासीफाई किया गया है। वैसे तो ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए जस्ट। सो आज हम डील करेंगे Manic एपिसोड्स को, ठीक है, mania के बारे में आज हम डील करेंगे जो कि है एफ थर्टी। बाद में हम बाइपोलर को डील करेंगे, देन हम डिप्रेसिव को डील करेंगे, देन हम कुछ जो हमारी पास अदर MOOD DISORDERS हमें दिए गए हैं उनको भी हम डील करेंगे। ठीक है, सो फर्स्ट है mania. तो mania क्या होता है कि mania refer to syndrome in which the central feature of over activity, mood changes which may be toward elation or irritability and self important ideas. ठीक है, mania क्या होता है कि इस कंडीशन में जब पेशेंट होता है तो उसको ऐसा लगता है कि आ, मतलब वो बहुत ज़्यादा खुश रहता है, he is very happy and बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करता है, तो हाइपर एक्टिव हो जाता है। उसका जो मूड होता है बहुत जल्दी एलिवेट हो जाता है, बहुत ज़्यादा एलिवेशन, इरिटेट जल्दी होने लग जाता है, सेल्फ इंपॉर्टेंट आइडियाज़ आती हैं उसको, मतलब सेल्फलेस, सेल्फ हो जा, मतलब सेल्फी कह सकते हैं आप एक तरीके से, सेल्फिश हो जाना एक तरीके से। ठीक है, जो lifetime risk होता है इसका zero point eight to one percent होता है और ये जो डिसऑर्डर होता है lasting usually three to four month तक रह सकता है, फॉलोड बाय कंप्लीट रिकवरी के बाद। ठीक है, सो ये mania क्या होता है कि mania को आप ऐसे, आपको ऐसे समझना है कि जो इंसान है अगर किसी को mania हो जाए तो वो क्या है कि बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव शो करता है, हाइपर एक्टिविटी को शो करता है, इरिटेट जल्दी हो जाता है, इम्पल्सिव बिहेवियर को शो करता है और क्या होता है कि सेल्फ इम्पॉर्टेंट उसको आइडियाज़ आते हैं।
अब इसकी क्लासिफिकेशन दी हुई है कुछ, जो कि एफ थर्टी के अंदर mania हमने पढ़ा था आता है, तो ये एफ थर्टी से एफ थर्टी पॉइंट नाइन तक इसकी क्लासिफिकेशन दी हुई है, जिसमें कि आपका फर्स्ट होता है Manic episode, दूसरा होता है hypomania, then mania, Manic episode तो अभी मैंने आपको बताया। हाइपोमेनिया मतलब उसका ही थोड़ा सा कम होना, कम वाला variation, then mania with psychotic symptom, without psychotic symptom, मतलब mania तो होगा बट उसको साइकोटिक सिम्टम्स नहीं होंगे। साइकोटिक सिम्टम्स क्या होते हैं, मतलब इसमें साइकोटिक सिम्टम्स होते हैं कि आपको डिल्यूजन ऑफ पर्सिक्यूशन होना, डिल्यूजन ऑफ पैरानॉइड स्किज़ोफ्रेनिया, जैसे कि मैंने पढ़ाया था आपको, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पहले स्किज़ोफ्रेनिया वाला वीडियो आप देखेंगे तो आपको साइकोटिक सिम्टम्स क्या होते हैं एटलीस्ट वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। वरना अभी हम इसको आगे देखेंगे तो आपको क्लियर होगा कि साइकोटिक सिम्टम्स क्या होते हैं। Then mania with psychotic symptom, पहले विदाउट था अब विद है। Then other manic episode, then manic with episode unspecified. तो ये जो क्लासिफिकेशन है ये है आपकी mania की, ठीक है, ये आपकी mania की क्लासिफिकेशन है। इससे पहले जो हमने पढ़ी थी वो मूड डिसऑर्डर्स की क्लासिफिकेशन थी। नेक्स्ट है इटियोलॉजी, क्या क्या CAUSES हैं इसके, भाई क्यों हो रहा है mania. सो mania आपका पहला न्यूरो न्यूरो ट्रांसमीटर स्ट्रक्चर की बात करें तो इसके अंदर जो आपका एपिनेफ्रिन होता है और नॉन एपिनेफ्रिन होता है उसका एक तो इंक्रीज हो जाना, एंड कॉलिनर्जिक और नॉन एड्रेनर्जिक एंड कॉलिनर्जिक और नॉन एड्रेनर्जिक जो है उसके अंदर इम्बैलेंस हो जाना, इसकी वजह से होता है, ठीक है। सो आपकी न्यूरोट्रांसमीटर थ्योरी बताती है कि जो mania है, mania में क्या होता है कि एक्सेस हो जाता है लेवल किसका, एपिनेफ्रिन और नॉन एपिनेफ्रिन का, और क्या होता है कि डोपामिन का लेवल भी बढ़ जाता है और इसके साथ ही आपका इम्बैलेंस होता है कॉलिनर्जिक और नॉन एड्रेनर्जिक के बीच में इम्बैलेंस हो जाना, that is the condition when mania occurs. Okay, next aetiology है जेनेटिक कंसिडरेशन। सो जेनेटिक कंसिडरेशन में वो जो मोनोजाइगोटिक ट्विंस होते हैं उनमें हायर रेट होता है इसका होने का। इसके साथ ही अगर रिलेटिव को, किसी रिलेटिव को है, क्लोज रिलेटिव को, तो चांसेस है कि आगे फैमिली में ये mania आगे हो सकता है। देन फर्स्ट डिग्री जो रिलेटिव होते हैं five to ten percent chance होता है उनको होने का होने का। इसके साथ ही आइडेंटिकल ट्विंस की बात करें तो forty to seventy percent chance होता है उनको होने का, ठीक है। तो जेनेटिक कंसिडरेशन में आपको क्या याद रखना है कि एक तो मोनोजाइगोटिक ट्विंस में होता है, अगर फैमिली में किसी रिलेटिव को है तो आगे भी हो सकता है, और इसके साथ ही अगर फर्स्ट डिग्री रिलेटिव की बात करें तो five to ten percent and इसके बाद सेकंड में आइडेंटिकल ट्विंस की बात करें तो forty to seventy percent chances होते हैं। नेक्स्ट है साइकोडायनेमिक थ्योरी। साइकोडायनेमिक थ्योरी के अंदर जो डेवलपमेंटल थ्योरिस्ट है वो बताते हैं कि आ, क्या उन्होंने हाइपोथेसिस दी है कि अगर फॉल्टी फैमिली डायनामिक हो, है ना, फैमिली डायनामिक फॉल्टी हो, मतलब फैमिली में जो रिलेशनशिप है कहीं ना कहीं वो अफेक्टेड है, तो जब छोटा बच्चा होता है तो वो सब चीज़ों को देखता है, तो जब वो इन सब चीज़ों को देखेगा अपनी अर्ली लाइफ में तो हो सकता है कि उसकी लेटर लाइफ में ये सब mania जो है कि और डेवलप हो जाए उसके अंदर। सो, उसको बोला, उन्होंने बोला कि ड्यूरिंग अर्ली लाइफ अगर वो सब चीज़ों को फेस करता है तो ये चांसेस है कि इन लेटर लाइफ उसको क्या हो, mania डेवलप हो जाए। Psychodynamic hypothesis explain manic episode are defence against depression. So psychodynamic theory यही बताती है कि जब डिप्रेशन के अगेंस्ट में एक जब डिप्रेशन होता है तो हम क्या कहते हैं, क्या करते हैं उसको, कुछ हमारे साथ ऐसे स्ट्रेसफुल इवेंट हो जाए तो हम क्या करते हैं उसको इग्नोर करना स्टार्ट करते हैं ताकि कहीं हम, हमें, हम डिप्रेस ना हो जाए ना, उसके चक्कर में उसको थोड़ा सा इग्नोर करने की कोशिश करते हैं। तो जब ये चीज़ें ज़्यादा होने लग जाती है ना तब mania आपका हो सकता है। नेक्स्ट is psychopathology of mania. अब क्या होता है mania में, लैक ऑफ इनहिबिशन हो जाता है, अपरेंट क्विकनेस होती है, साइकोलॉजिकल डिस्ट्रैक्टिबिलिटी होती है, फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ होते हैं, sorry, then lack of insight होता है पेशेंट को। अब क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो क्लिनिकल फीचर्स के अंदर इन्होंने ना चार ई दिए हुए हैं, फोर ई दिए हुए हैं। और इससे पहले जब हमने वो पढ़ा था आपका, मैंने आपको स्किज़ोफ्रेनिया पढ़ाया था तो मैंने आपको उसमें फोर ए पढ़ाया था जो कि ब्लूरल ने दिया था। इसमें फोर ई है। फोर ई में पहला euphoria stage one, ex elation stage two होता है, exaltation stage three and ecstasy stage four होता है। यूफोरिया स्टेज वन होता है, इसके अंदर क्या होता है कि जो इंडिविजुअल होता है ना उसको सेंस होती है वेलबींग होने की बहुत ज़्यादा, मतलब इंसान बहुत ज़्यादा खुश रहता है। एंड कीपिंग जो भी not in keeping ongoing event, जो भी उसके आसपास एक्टिविटीज़ हो रही है उससे उसको कोई मतलब नहीं है, इन्वॉल्व नहीं होता, बट वो खुश बहुत रहता है। जैसे कि पेशेंट uh, कई बार आपने लोगों को देखा होगा जो ड्रिंक कर लेते हैं ना, वो कितना, कोई कोई लोग होते हैं जो ड्रिंक करने के बाद बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, बहुत ज़्यादा हंसते हैं, बहुत ज़्यादा बात करते हैं, तो वो वाली कंडीशन होती है। Then elation होता है, एलेशन में मॉडरेट एलिवेशन होता है मूड का, moderate elevation of mood, then increase psychomotor activity हो जाती है। Then आपका एक्सल्टेशन स्टेज होता है, स्टेज थर्ड होती है जिसमें कि इंटेंस एलिवेशन होता है मूड का, ठीक है। अब इसमें मूड बहुत ज़्यादा इंटेंसली एलिवेट हो जाता है, इसके साथ ही डेल्यूजन ऑफ ग्रैंडियर होता है। अब डेल्यूजन ऑफ ग्रैंडियर क्या होता है अगर आपको नहीं पता तो आप स्किज़ोफ्रेनिया वाला वीडियो ज़रूर देखें। मैं आपको थोड़ा बहुत बता देती हूँ कि ग्रैंडियोसिटी का मतलब होता है कि जो भी पेशेंट है उसको ऐसा लगता है कि उसके पास कुछ सुपर नेचुरल पावर्स है। सुपर नेचुरल पावर से मेरा मतलब है कि उसको ऐसा लगता है कि आ, आ, वो पूरे वर्ल्ड को कंट्रोल कर रहा है, वो आपको कंट्रोल कर रहा है, वो जो चाहता है वही वो कर सकता है, उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, बहुत ज़्यादा फेम है, बहुत मतलब अपने एक सुपर नेचुरल पावर होते हैं ना जैसे, उस तरीके से वो बिहेव करता है। देन एक्सटेसी स्टेज फोर, इसमें क्या होता है, सीवियर एलिवेशन होता है मूड का, है ना, सेंस ऑफ। देन ये है आपका क्लिनिकल फीचर जिसमें मैंने आपको फोर ई बताए, euphoria, elation, exaltation and ecstasy. Next है आपका अदर फीचर्स अदर फीचर्स से पहले ये आपका साइकोमोटर एक्टिविटी के अंदर ये सब दिया हुआ है कि जो साइकोमोटर एक्टिविटी होती है वो इंक्रीज हो जाती है, रेस्टलेस हो जाता है, है ना, पेशेंट जो होता है, इसके साथ इम्पल्सिव बिहेवियर को शो करता है, इनहिबिशन, हाइपरसेक्सुअल, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। इसको हमने आगे यहाँ पर डिटेल में लिखा हुआ है तो इसको मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ। इंक्रीज सोशेबिलिटी हो जाती है। इंक्रीज सोशेबिलिटी में क्या होता है कि जो पेशेंट होता है वो सोसाइटी से इंटरेक्ट करता है बहुत ज़्यादा, मतलब अपनी तरफ से इनिशिएशन करना, खुद ही इनिशिएट करता है बातों को, अगर कोई से बात नहीं भी कर रहा तो भी वो बात करने की कोशिश करता है। सो अपने आप से ना सेल्फ इनिशिएशन करना, दूसरों से जा जा के बात करना, है ना, ये होता है इंक्रीज सोशेबिलिटी। इम्पल्सिव बिहेवियर हो जाता है उसका, डिसइनहिबिशन मतलब अपने आप पे कंट्रोल नहीं रहना, अपना जो कंट्रोल होता है ओन कंट्रोल लॉस, ठीक है, अपने कंट्रोल को खो देना। Then hyper sexual and promiscuous behaviour. Promiscuous behaviour का होता है having more than one sexual partners, having more than one sexual partners, ठीक है। पुअर जजमेंट हो जाती है उसकी, इन एबसेंट इंसाइट होता है, डिक्रीज नीड फॉर स्लीप, सोना ही नहीं, नींद नहीं आती उसे, क्यों? क्योंकि वो हाइपर एक्टिव है, थोड़ा सा सोता है फिर से उठ के कुछ काम में लग जाता है, तो उसको decrease need for sleep, decrease food intake, क्यों नहीं खाना खा रहा है? क्योंकि हाइपर एक्टिव है बहुत ज़्यादा, ओवर एक्टिविटी करता है, तो थोड़ा सा खाना खाता है तो फिर चलना फिरना स्टार्ट कर देगा, यहाँ से वहाँ जाएगा, वहाँ से यहाँ जाएगा। तो ऐसे जो पेशेंट होते हैं हम उनको फिंगर, है ना, फिंगर फ्रूट फूड देते हैं। फिंगर फ्रूट मतलब फिंगर्स में, आपने देखा होगा छोटे बच्चे होते हैं जो फिंगर्स में जो स्नैक्स आते हैं वो खाते हैं, तो उस टाइप से हम उनको फूड देते हैं ताकि उनका न्यूट्रिशनल बैलेंस भी मेंटेन रहे। Decrease attention and concentration and poor judgement, so जो उनका अटेंशन होता है वो भी डिक्रीज हो जाता है, कंसंट्रेशन लेवल कम होता है और जजमेंट भी बहुत कम होती है। देन फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ होते हैं उनको, मतलब उनके दिमाग में कोई आइडिया आता है और तुरंत वो चला जाता है। क्यों? क्योंकि कंसंट्रेशन इम्पेयर्ड है, इसकी वजह से फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ आते हैं। प्रेशर ऑफ स्पीच मतलब बहुत ज़्यादा बोलना, आ, बोलते रहना, बहुत ज़्यादा बोलना, तो बहुत ज़्यादा जब इंसान बोलता है तो क्या होता है कि हमारी जीभ लड़खड़ाती है, हम पूरे सेंटेंस को नहीं बोल पाते हैं, पूरे वर्ड्स को नहीं बोल पाते हैं, तो वो होता है pressure of speech. Delusion of grandiosity, supernatural power जो मैंने आपको बताया। Delusion of persecution, delusion of persecution होता है उनको, ये आपके साइकोटिक सिम्टम्स में आएंगे, जो मैं अभी आपसे थोड़ी देर पहले बोल रही थी ना, साइकोटिक, ये साइकोटिक सिम्टम्स में आएंगे आपके, डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी और पर्सिक्यूशन। सो पर्सिक्यूशन में क्या होता है कि उसको लगता है कि anybody want to harm him, the society want to harm him, the whole entire population want to harm him, उसको ऐसा लगता है। डिस्ट्रैक्टेबिलिटी होती है, मतलब कहीं पे भी कंसंट्रेशन नहीं कर पाता, डिस्ट्रैक्ट हो जाना बहुत जल्दी।
नेक्स्ट है TREATMENT. सो TREATMENT में हम, क्योंकि एक MOOD DISORDER है तो हम उसको देते हैं मूड स्टेबलाइजर्स देते हैं, वेलपोरेट एसिड और लिथियम वेलपोरेट देते हैं, एंटीसाइकोटिक ड्रग्स देते हैं, anti depressant and anti anxiety drug हम उनको देते हैं। Next is psychotherapy. Psychotherapy में हम उनको cognitive therapy and behaviour therapy देते हैं। कॉग्निटिव जो थेरेपी होती है हम उसमें उसकी थिंकिंग को चेंज करने की कोशिश करते हैं, ये आप हमेशा याद रखना। कॉग्निटिव में हम उसकी थिंकिंग को चेंज करते हैं एंड बिहेवियर थेरेपी में हम उसके बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश करते हैं। देन उसको हम साइको एजुकेशन देते हैं एंड फैमिली थेरेपी देते हैं। So these are the therapies which provide to the patient with mania, है ना। सो नाउ अब ये जो डायग्राम है ये मैंने आपको यहाँ पे इसलिए डाला हुआ है ताकि आप इसको देख लें ध्यान से एक बार। इसमें क्या है कि एक तरफ mania दिखाया गया है आपको, एक तरफ डिप्रेशन दिखाया गया है। सो mania में जो पेशेंट होता है वो मैंने जिसको पहले बताया कि हाइपर एक्टिव करता है और डिप्रेशन में बहुत ज़्यादा डिप्रेस होता है। जो mania के पेशेंट होंगे ना वो आपको दूर से पता चल जाएंगे। लाइक अगर आपकी पोस्टिंग कभी लगेगी तो क्या होता है, mania के पेशेंट ऐसे अजीब से कपड़े पहन के आ जाएंगे, like red pant yellow shirt पहन के आ गए, बहुत अट्रैक्टिव दिखने के लिए ना। और अगर फीमेल्स को mania होता है तो क्या करते हैं, वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा मेकअप करके आ गए, इस तरीके से, मतलब अपने आप को दिखाने की कोशिश करते हैं अपने आप को कि इस लाइक I am here, इस तरीके से आप कह सकते हैं। मतलब जो उनका ड्रेसिंग सेंस होता है ना उससे आपको पता चल जाएगा देख के कि ये Manic पेशेंट है। और उनके बात करने का तरीका, बहुत ज़्यादा बात करते हैं इस तरीके से, ठीक है। सो अगर आपने mania का पेशेंट देखा तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अभी हम देखते हैं कि mania और डिप्रेशन में क्या होता है। सो mania में क्या होता है कि ऑनसेट इसका थर्टी होता है, mood elevated, expensive, irritable, speech जो होती है लाउड होती है, रैपिड होती है, जैसे कि मैंने पहले बताया कि तेज़ तेज़ बात करेंगे और बहुत जल्दी जल्दी बात करेंगे, जल्दी जल्दी से बोलेंगे। और वेट लॉस होता है, ग्रैंडियोस बिहेवियर होता है, डिल्यूजन्स होते हैं, डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं जल्दी, हाइपर एक्टिव होते हैं, है ना, नीड फॉर स्लीप डिक्रीज हो जाती है उनकी, फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ होते हैं। अब वहीं अगर आप डिप्रेशन की बात करें तो डिप्रेशन में क्या होता है कि प्रीवियस Manic episode उनको हो सकता है कि आया होगा, सो मूड उनका बहुत ज़्यादा डिप्रेस होता है, इंटरेस्ट बहुत कम होता है, किसी भी चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं होते, नेगेटिव व्यूज़ को ज़्यादा देखते हैं, मतलब हर चीज़ में नेगेटिविटी निकालेंगे, कोई भी कुछ अच्छा काम कर रहा है तो उसकी पॉजिटिविटी को देखते हुए नेगेटिविटी को निकालेंगे, क्योंकि डिप्रेशन की वजह से ना। Next fatigue, anorexia, constipation, insomnia, decrease libido. अब डिप्रेशन में तो लिबिडो कम हो जाता है, बट mania में क्या लिबिडो कम होता है या ज़्यादा होता है, ये आप मुझे कमेंट करके बताइए। सुसाइडल प्रीऑक्यूपेशनल, ठीक है, मे बी एजिटेटेड, कुछ मूवमेंट पे एजिटेटेड भी हो सकते हैं। So this is all about mania. I hope आपको लेक्चर समझ आया होगा। वैसे तो बहुत इंटरेस्टिंग है, अगर आप पढ़ेंगे तो पूरा आपको बहुत अच्छा समझ आएगा। अगर आपने पूरा वीडियो देख ही लिया है, लेक्चर में आप यहाँ तक आ गया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।